जहें साथ हो स्वागत एक बाद फिर से आप सभी का आपके अपने परिवार छोटा ट्रेडर में तो दोस्तों हर रोज की त्रयाज़ विएम निप्टी फिप्टी की कम्प्लीट एनलेक्सिस वीडियो आसवी की बीच लाएं हैं जो की कल के लिए होने वाली है कल है एक दिसं चीजें बता के जाओंगा लर्निंग से रिलेटेड वीडियो भी होने वाली है इसलिए वीडियो को जरा सा भी स्किप मत किजीगा इसमें हम यह बताएंगे आपको कि कल की रेंज में कौन कौन सी मार्केट मूमिंटम देखने को आपको मिल सकता है सबसे पहले दोस्तों कई मार्केट मूमिंटम तो यहां पर आपको बॉक्स स्ट्रेडिजी काम आती है आपके लिए मतलब अगर जिस प्रकार से आपको जिधर आपको मूमिंटम देखने को मिल जाता है बहुत सारे जो पुराने वीवर्स हैं हमारे वो सभी लोग जानते होंगे कि बॉक्स में मार्केट चल लही है चाहे यह अप्रेंड हो या फिर यह डाउन ट्रेंड हो तो अगर डाउन ट्रेंड में मार्केट चल लही तो वहां पर ट्रेंड लाइन पैटन फालो होता है तो यहां पर आप सिंपल तरीके से ट्रेंड लाइन पैटन फालो कर सकते हैं देख सकते ह दिनों से market एक ट्रेंड में चल रही है और वो ट्रेंड कौन सा है अब ट्रेंड है पिछले 2-3-4 वीडियो में हमने आप सभी को बताया है trend line का screenshot भी कई बार आप सभी को दिखाया है तो trend line का screenshot में पहले ही दिन से जैसे ही यहाँ पे आप trend शुरू हुआ था दूसरे दिन से आप देखेंगे जो regular videos हमारे देखते हैं वो सभी लोग जानते होंगे कि यहीं से मैंने आप सभी को बता दिया था कि trend line ड्रा कर लो किया जाता है बड़सातिक कुछ चीजे live market में change हो जाया करती है तो live market में आप सभी के लिए जो videos provide कराता है और वो valuable होती है live market में जो helpful होती है आपके लिए video वो actual में valuable videos होती है तो दूस्तों अगर channel पे नए हैं तो एक बार subscribe करके बिल आइकन को प्रेस कर लीजेगा ताकि हमारे दौरा किसी वीडियो की update की notification आप से मिस नहों और आप उसका लाग उठा पाए आपके पास जैसे ही notification पहुचे क्योंकि यहां पे आपको daily basis पे nifty and bank nifty की एलसे वीडियो तो provide ही करा जाती है साथी साथ option trading की वो strategy आप सभी के साथ साजा की जाती है जो कि आपको किसी option trading के course में देखने को मिल जाती होंगी यानि की वो चीजे वो premium चीजे हम आप सभी को free में provide कराते हैं जिनका लोग एक अच्छा खासा पैसा पे करके आते हैं चाहें तो आप संट trading strategies की हमने चैनल पर प्लेजिस बना के रखी है उसके वीडियो आप सभी लोग फ्री टाइम में देख लीजेगा अधरवाइस पहले यहां पर हम निफ्टी की जिरो एरो पोजिशन बना सकते हैं लेकिन सबसे पहले हर रोज की तरह आज भी हम यहां पर कहना चाहूंगा कि यहां पर एक सिंपल सी बहुत मोस्ट पैटर्ण हो जाता है यहां पर तो इसे जितने ज़्यादा टाइम फ्रेम पर रखते हैं उतना ज्यादा यह स्ट्रॉंग हो जाता है इसका भी मेरे पास जो experience है वो मैं आप सभी से बता रहा हूं और आप सभी लोग भी दीरे-दीरे experience को लेते रहेंगे तब ये सारी चीज़े आप सभी के सवन में आएंगी हाँ इसके बाद में मैं भले ही इसको मैं 15 मिट के time frame पर कर देता हूं लेकिन जब मुझे train line लगाना होता है तब मैं इसे 30 मि लेर हो गया होगा कि अगर train line को breakdown देती है तब market downside में आपको position मिलती हुई निजर आ सकती है पी की position बना सकते है otherwise यहाँ पे अभी CE की position देखने को आप सभी को मिलेगी कब तक जब तक ये train line के ऊपर market trade करती रहेगी तो इसी train line को follow करते हुए ये market कहीं तक भी जा सकती ही कहीं है train line breakdown होनी है ऐसी बात नहीं है लेकिन अब train में जा रही है तो कहां तक जाती है जहां तक जाएगी वहां तक हम इसका CE की तरफ पीछा करेंगे फिलाल इस टाइम पे हम train line को ही follow करेंगे इस किंसाट आप सभी लोग ले लीजीगा कुछ levels भी हम यहाँ पे extra आप सभी को provide कर कर दी हैं अगर ऐसे ड्रा करते तो यह को रही है अगर मैं यहाँ पे सिर्फ लाइन सी ड्रा कर दिया होता तो तो यह जो रेंज बन रही है हमारी यह रेंज बन रही है no trading zone या फिर इस रेंज में आप 100 points में अगर खेल कर पाते हैं तो कर सकते हैं इस चीज को हम आवा आप स आप सभी को अभी समझाएंगे सबसे पहले हम यहाँ पर आप सभी को बता देना चाहते हैं कि 18,000 यह लेवल नोट का लीजेगा 18,850 और यह वाला जो यह रेंज है यह है 18,750 इस 100 points के बीच में अगर आप trade करना चाहते हैं तो यहाँ पर C और पीक पोजिशन ऐसे से करके द आपको उपर की तरफ देखने हो मिलेगा 18,950 का क्या 18,950 का लेवल आपको उपर की तरफ देखने हो मिलेगा अगर 18,850 को break करती है उपर की तरफ तो otherwise मैं फिर से एक बार repeat कर रहा हो कि अगर इस रेंज में कहीं भी market opening कराती है इस रेंज में तो यहाँ पे कुछ दे टाइ कर देखने वाली बात यह है कि प्रीमियम डिके अगर होगा तो कहां तक होगा देखिए अगर स्टार्टिंग में ही नौ बज़े से दसवे के बीच में अगर आपको यहाँ पर मुमेंटम मिल जाता है 100 पॉइंट का अगर कैप्चर कर पाते हैं तो अच्छी चीज है कैप् में अगर 18,750 के आसपास में निफ्टी दिखती है देखिए प्रॉफिट करना और समझना इतना आसान नहीं आपको जितना कठिन लगता है उतना ही मजबूत चीज होती है वहाला कि यहां पर मैं थोड़ा सा आसान मानेने का प्रयास करता हूं तो अगर यहां समझ में नहीं अगर इस बीच में कहीं भी ओपनिंग कराती है और इस बॉक्स के बीच में ही रहती है तो यह कहीन नहीं तो यह ट्रेंड लइन के सपोट पे आप buy कर सकते हैं se ki position और se ke pution لے जा सकते है fac hondid points उपर की तरफ when ler 850 तक ले जा सकते हैं उपर यहां तक से्टें आप profit book कर सकते हैं जब यह position break करती है उपर की तरफ यह train this pass तो आप दुबारा फिर यहां से सी की पोशिशन ले सकते हैं और हंडेट पॉइंट उपर और आपको मिल सकते हैं मतलब 950 तक निफ्टी उपर की तरफ जा सकती है तो यह उपर की रेंज हम आप सभी को समझाने का प्रियास किये हैं उमीद करता हूं आपके यह समझ में आ करेगी तो सबसे पहले इसको ब्रेक करना होगा 18,750 की लेवल को जब 18,750 की लेवल को डाउनसाइड में ब्रेक करती है तब ही आपको 18,600 का लेवल देखने को मिलेगा यहां से मार्केट फिर उपर की तरफ जा सकती हो इस टेंड लाइन का सपोर्ट लेकर फिर से नीचे आ सक अगर कल को गैप डाउन हो जाता है ट्रेंड लाइन ब्रेक हो जाती है और मार्केट नीचे ही आने लगती है 18,600 का लेवल भी तूट जाता है तब आप क्या करेंगे तब आपको यह बेहत अच्छा सपोर्ट मतलब अगर करेक्शन करेगी बहुत अच्छा करेक्शन करेगी डाउन साइड में तब 18,430 का लेवल यहां पर आपको देखने को मिलेगा यहीं तक मार्केट 18,600 तक रहने वाली है 18,600 के ऊपर ही रहने वाली है ऐसे अमीद की जा सकती है 18,600 के लेवल को ब्रेक करती है तो 18,430 का लेवल आपको देखने को मिल सकता है निफ्टी 50 में यह कम्प्लीट एंसिस हमने आप सभी को करके बता दिया अब आपको जीरो हीरो पोजिशन कहां पर लेनी है देखी मोमेंटम निफ्टी 50 में बहुत कम होता है तो अगर जीरो ही नहीं है आपको तो बैंग निफ्टी में लेजिएगा बैंक निफ्टी की वीडियो हमने अलिटी प्रोयाइड करा दिया आपको यहां आई बटन पे लिंक अगर नहीं मिलते तो वीडियो के इंडी स्क्रीन में आपको मिल जाएगी वीडियो अगर कंप्लीट देखते हैं तो अधर्वाइज मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि निफ्टी 50 में 0 hero position मत बनाईए निफ्टी 50 में 0 hero position में momentum अगर नहीं होता है तो आपका premium 0 हो जाता है तो ऐसा है नहीं है कि 400 पे अगर खेल लेंगे तो 400 की possibility होती है कि यहाँ पे 20%, 22, 30% अगर आपको profit मिल गया तो मिल गया अधर्वाइज जहां पे आपका premium 0 हो जाता है 70% मैंने यह देखा है वहीं पे अगर बैंक निफ्टी 50 में आप 400 रुपए का खेल करते हैं तो वहाँ पे 70%, 72, 80% chances हो जाते हैं 0 hero call के success rate के जहां पे निफ्टी 50 में success rate कम रहता है 0 hero calls का फिर भी अगर आप निफ्टी 50 में ही 0 hero calls लेना चाहते हैं तो दो बज़े के आसपास में या फिर दो दस के आसपास में आप trade करेंगे 0 hero कोई calls लेंगे जिसे मान के चलो अथारा जचेशो के आसपास चल लही है एक्जाम्पल के तोर पर बता रहा हूं अथारा जचेशो के आसपास में अगर निफ्टी चल लही है तो आपको इसी के आसपास की strike price को चूज करना है यहाँ पर 50-50 point के difference पर strike prices आपको मिल जाती है जबकि बैंग निफ्टी में आपको 100-100 points के difference पर मिलती है तो यहाँ पर premium काफी सस्ते होते हैं तो 18,650 या 18,600 या 18,550 कुछ इस type के premium आसपास के आप ले लिजेगा तो इसमें आप सभी का profit हो सकता है जो 5 रुपए 10 रुपए की calls होंगी तो वो 20 रुपए 30 रुपए तक की जा सकती है इससे somehow नहीं जताई जा सकती है लेकिन दोस्तों मेरे कहने पर कुछ trade मत कीजिएगा क्योंकि मैं अभी savey registered नहीं हूँ और नहीं आपका को financial advisor हो यह वीडियो सिर्फ और सिर्फ educational purpose के लिए थी चैनल को subscribe नहीं किया है तो अभी subscribe कर लिजेगा वीडियो को like नहीं किया वीडियो को like कर दीजेगा और टेली ग्राम चैनल को join नहीं किया तो वहां तो विल्कुल join हो जाईएगा Instagram पे direct message कर सकते हैं otherwise को doubt होता है तो comment section में आप सोई लोग अगर comment करत करते हैं दोस्तों इस वीडियो में हैं पर हम आप से दिलाने चाहते हैं में लेंग लिए वीडियो में तब तक लिए जैहिंद जैभरत टेक केर बवाय अलाफ यू